नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में खेल सरकार की प्राथमिकताओं में शामिल, सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार की प्राथमिकताओं में खेल शामिल है। सोरेन ने शहीद गणपत राय इंडोर स्टेडियम खेल गांव Ranchi में अंडर सत्रह सब जूनियर बालक बालिका राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता और फेडरेशन कप सीनियर पुरुष महिला राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता का उद्घाटन किया। सोरेन ने कहा कि यहाँ खेलों के लिए उचित माहौल हो, खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभा निखारने और दिखाने का मौका मिले, इसके लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम खिलाड़ियों को लगातार प्रोत्साहित कर रहे हैं, उन्हें आगे बढ़ने का हर संभव मौका मिले, इस दिशा में सरकार योजनाएं बना रही है। Jharkhand में बारिश के आसार। Jharkhand के उत्तर पूर्वी और निकटवर्ती मध्य हिस्सों से राहत भरी खबर है। मौसम विभाग ने इन क्षेत्रों में गर्मी से राहत की ग्रीन सिग्नल दे दी है। विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट में बताया गया है कि राज्य के इन हिस्सों में 16 व 17 अप्रैल तक गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। हालांकि उत्तर पूर्वी हिस्सों में कहीं-कहीं हीट वेव का असर भी रहेगा, इसे लेकर येलो अलर्ट भी है। बता दें Ranchi में आज मौसम शुष्क रहेगा और आंशिक बादल छाए रहने की भी संभावना है। लोहरदगा के जामा मस्जिद में फेंका पत्थर। लोहरदगा जिले के सेन्हा प्रखंड मुख्यालय स्थित जामा मस्जिद में असामाजिक तत्वों ने शुक्रवार रात पत्थर फेंका, जिसके बाद तनावपूर्ण स्थिति उत्पन्न हो गई। बताया जाता है कि जामा मस्जिद में तरावीह का नमाज के दौरान उपद्रवियों ने एक पत्थर फेंककर माहौल बिगाड़ने की कोशिश की। नमाज के बाद मुस्लिम समाज के लोगों ने इसकी सूचना तत्काल सेन्हा प्रखंड व पुलिस प्रशासन को दी। मामले की सूचना मिलने के बाद दल बल के साथ BDO Ashok Kumar Chopra, CO Vijay Kumar, inspector Saryu Anand, थाना प्रभारी सूरज प्रसाद मौके पर पहुंचे और मामला शांत कराया। खदान लीज मामले में बुरे फंसे सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन द्वारा खदान लीज पर लिए जाने के आरोप के मामले को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा राज्य सरकार द्वारा जवाब मांगे जाने के बाद अब राजभवन भी इसे लेकर गंभीर हो गया है। राज्यपाल रमेश बैस ने शुक्रवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह को राजभवन बुलाकर मामले की पूरी जानकारी ली। राज्यपाल ने मुख्य सचिव से खदान लीज को लेकर पूरी जानकारी देने को कहा। बताया जाता है कि यह मामला केंद्र तक पहुंचा है। अग्निशमन विभाग ने एक साल में आगजनी रोक बचाए पंद्रह पॉइंट दो सात करोड़ रुपए। राज्य में अग्निशमन विभाग ने आगजनी पर समय रहते काबू कर पंद्रह पॉइंट दो सात करोड़ की संपत्ति बचाई है। वहीं राज्य में आगजनी की घटनाओं में दो करोड़ अट्ठाईस लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये की संपत्ति राख हो गई है। बता दें राज्य अग्निशमन विभाग ने इसमें जनवरी से दिसंबर 2021 के बीच के आंकड़े तैयार किए हैं। आंकड़े के मुताबिक इस साल Ranchi में ही छब्बीस आगजनी की वारदातें हुई है।
सरना कोड के लिए 10 मई को Ranchi में सभा। राष्ट्रीय जनगणना के पूर्व सरना आदिवासी धर्म कोड लेने को लेकर आदिवासी संगठन अब अपनी एड़ी चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया है। जनगणना के पूर्व अगर अलग धर्म कोड नहीं मिला तो फिर अगले 10 साल तक इंतजार करना होगा। आदिवासी संगठनों ने इसे अस्तित्व की लड़ाई मानते हुए संघर्ष तेज करने का निर्णय लिया है। इसके तहत आगामी 24-25 मई को दिल्ली के संविधान क्लब पर विभिन्न प्रदेशों का प्रतिनिधि सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया है, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा के कई सांसद भी हिस्सा लेंगे। सरजू राय का आरोप भ्रामक, बन्ना गुप्ता। Jharkhand में बड़ा सियासी भूचाल आ गया है। इस बार जमशेदपुर पूर्वी विधायक सरजू राय के निशाने पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता आए हैं। सरजू राय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर गंभीर आरोप लगाया है। बता दें, निर्दलीय विधायक सरजू राय द्वारा उन पर लगाए आरोप पर सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि सरजू राय का करोड़ों रुपए की निकासी का आरोप पूरी तरह से भ्रामक है। बन्ना ने कहा कि सरजू राय के आरोप के दो माह पहले 16 फरवरी को उन्होंने विभाग से पत्राचार कर पूछा था कि प्रोत्साहन राशि देने में स्वास्थ्य विभाग के कर्मियों को किस तरह से परिभाषित किया गया है। मंत्री जगरनाथ महतो नहीं चाहते कि बिहार की तरह Jharkhand में भी दो नंबर की शराब पीकर लोगों की मौत हो। Jharkhand के राजस्व को चूना लगा रहा शराब माफिया, दो नंबर की शराब से हो रही राजस्व की क्षति। ये बातें Jharkhand के उत्पाद एवं मद्य निषेध सह शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने बोकारो में कही। मंत्री ने माना कि दो नंबर की शराब राजस्व को क्षति पहुंचा रही है। उन्होंने कहा कि नई नीति इसलिए लाया गया है ताकि दो नंबर की शराब को राज्य में रोका जा सके और शराब माफियाओं पर लगाम कसा जा सके। आज हनुमान जन्मोत्सव 16 अप्रैल को हनुमान जन्म का उत्सव बेहद खास होने वाला है। एकल अभियान की तरफ से जहां भारत के गांवों से लेकर अमेरिका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि देशों के हिंदू परिवारों में हनुमान चालीसा पाठ का आयोजन किया गया है, वहीं विश्व हिंदू परिषद ने देश के सभी प्रखंड मुख्यालयों के साथ साथ विदेश में भी शोभा यात्रा निकालने की तैयारी व मंदिर में हनुमान चालीसा पाठ का आयोजन किया है। एकल अभियान ने तो भारत के चार लाख गांवों व पचास शहरों में सौ करोड़ हनुमान चालीसा पाठ करने का लक्ष्य रखा है। इसके लिए निबंधन भी शुरू है। पलामू में तेरह बीघा गेहूं लगी फसल में लगी आग। Jharkhand के पलामू जिले के हैदरनगर में तेरह बीघा में गेहूं की तैयार फसल जलकर राख हो गई। ग्रामीणों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया है, नहीं तो और नुकसान हो जाता। ग्रामीणों ने बताया कि आग लगने का कारण पता नहीं चल सका है। बता दें, हैदरनगर थाना और अंचल कार्यालय को सूचना दे दी गई है। किसानों ने सरकार से मुआवजा की मांग की है। धन्यवाद।